मुझे ऐसा नहीं लगता है, 12 साल में मैंने कभी किसी से सिंपती ली ही नहीं है, तो यह प्लेटफॉर्म पे आके मुझे सिंपती की जरूरत नहीं थी. अच्छा नहीं लगता है, 12 साल में मैंने कभी किसी से सिंपती ली ही नहीं है, तो यह यह प्लेटफॉर्म पे आके मुझे सिंपती की जरूरत नहीं थी. अच्छा जिगना जी, Big Boss ने आपकी इमेच क्लियर करने कले काफी White Watch के press conference हर गए, क्या आप उसका proper उपयोग ले पाए हो? वह आप audience को पुछना चाहिए. सबसे पहले तो यह जाना चाहेंगे, आपकी press conference वी थी Big Boss के घर में, तब बहुत ज्यादा strong candidate देख रही थी घर की. आपने तभी past के बारे में बात करना वन्जूर नहीं किया, कि आपको नहीं बात कर दी है, बट वही आप Big Boss ने आपकी past को recall कर रही थी, तो क्या कहना चाहूँ गया? मैंने शायद 2-3 जो यहाँ पर आप लोग से पहले personal one-to-one interviews हुए, वहाँ पर मैंने past में बात करने के reasons दिखाए, Big Boss के press conference में नहीं बात करना, वो एक conscious decision था कि मुझे नहीं बात करने थी, वो sudden press conference हुई थी, हमको पता ही नहीं था, कि मुझे खुदको नहीं बताया गया था, जैसे आप लोग ने बोल देखा होगा मैं नाइड्रस में ही आ गई थी without getting ready और घर के अंदर past में एक 6 हफता डेड मैंना कोई इंसान रहता है, 17 लोगों के साथ में, हर कोई अपनी past की बाते share करता है, so it was more on the lines of sharing, अगर मुझे कोई रिंकु जी पूछ रही है कि क्या हुआ नील पूछ रहा है मुझे क्या हुआ, कैसे हुआ, तो ये एक स्टोरी और मेरे life lessons, experiences share करने का मुद्दा था, it was nothing to other than that. जी आपको रखता है कि आपको सब लोगों ने मिलके, कुछ लोगों ने मिलके टार्गेट किया है, घर में या फिर जहां जहां पर आपको वोकल होना चाहिए था, हाप ने अपने strongly अपना पॉइंट रखा नहीं, इसलिए आजा पहार है, दोने में सापको क्या दोने मेरे जहां मुझे रखने चाहिए थे, मैंने बहुत अच्छे से, एक्दम strongly रखे है, हाँ मैंने दूसरों लोग के जह से चिला के नहीं रखे, मैंने जगडे नहीं किया, कॉफी के लिए जगडा चोरी नहीं किया, पराटे नहीं चोरी किया, शायद सबको वो ही पसंद है, उसी मनारा गलत थी, मैंने मनारा की साइड नहीं ली, तो वैसे काफी मुद्दे चे जहां अभिशेक ने ट्रिप किया, अपना एंगर तो उसको कंट्रोल करने में हल्प किया मैंने और रिंकु जी नहीं, और जो जो मुद्दे लगे के ये जैन्यून है, और घर को, बिग बॉस को एफेक्ट हो रहे है, वहां पर मैं खडी रही थी, मुझे ऐसा लगता है, तो कि जब ग्रेस पेजन्ट में आपका नाम लिया गया, बहुत हुआ हुए, बहुत हुआ हुआ हुए, सबसे जादा आपके खहती नजर आई कि आपने उनके अन्वेर्थ होए है, उसके बाद कि एपिसोड में या 24 आवर्स में आप लोग 24 गंटा तो एपिसोड देखते नहीं होगे मेरे हिसाब से, एक चेन बनती है, मेरे को बुरा नावेद के लिए लगा था, जो मैंने स्पेसिफाई किया था, किसी के साथ कन्वसेशन करते हुए, कि इस नॉट अबाउट मी, इस बहुत आगे बढ़ गया था वो, comparatively बाकी लोग थे जो ग्रेस प्रियर्ड में आना, उनका जस्टिफाई हो सकता था, वो कंटेस्ट में मैं अपसेट हुई थी, और मुझे ऐसा गिल्ट फील था कही ना कही नावेद को लेके, जो मैंने उस दिन रात को भी क्लेरिफाई कि किया था, और जहां तक अरून के क्लोथ जो दोने की बात थी, उसको आउट अफ प्रोपोर्शन लिया जा रहा है, मैंने कभी भी उसको एक अहा लग गया था, मनस्वी जस दिन जा रही थी, उसके बाद वो एक साइड मनस्वी का टनल से बाहर निकलने का था, और अभिशे था, कि उसको हैरलाइन फ्रेक्चर था, जो दस दिन तक चला, तो मेरी जो मैं ऐसी ही हूँ, मैं किसी को ना नहीं बोल सकती हूँ, तो वही गुड फेत में मैंने बोला था, अरुन जी कोई बात नहीं, आपको दो देती हूँ कपड़े, वाशिंग मशीन थे, नहीं, सब ल कई बोल सकते हैं, यहीं है कि यह पयाया गया और शुम दिखाया गया कर दो मुझे है कि अजे हूँ नहीं हैं उम पाश्ट सपISA ह淌ना सब्सक्राइज को दिखाया गया बट मैं कम दिख रही थी क्योंकि मेरी ऐसी personality है कि जैसे सना है, बाकी लोगों के जैसे जादी है, वो लोग nomination होने के बाद वो लोग बहार आते हैं क्योंकि उनको दिखाना होता है audience को, कि हम में कुछ आ गया, fire आ गया, मेरा ऐसा नहीं रहा है, आप लोगोंने जो भी notice किया हो 40 दिन तक मेरा graph एक जैसा ही रहा है, ऐसा नहीं है कि मैं flip-flop हुई, मेरा दिमाग सटका, मैं कुछ भी कर रहे हूँ, किसी को गाली दे रहे हूँ, किसी से जगडा कर रहे हूँ, मैंने ऐसा नहीं किया, मैं बहुत dignified और gracefully रही हूँ 40 दिन and I am proud of that.